नमस्कार, Hindi Animation tutorial में 3D max tutorials part 15 का स्वागत है। Materials, दरअसल Materials टेक्सचर और कलर्स होते हैं जो हम ऑब्जेक्ट्स पे अप्लाई करते हैं। टूलबार पे क्लिक करते हुए उसे लेफ्ट में ड्रैग करते हैं। यहाँ पे हमें मटेरियल एडिटर बटन मिलता है। मटेरियल एडिटर विंडो ओपन करने के लिए उसके ऊपर क्लिक करें, अन्यथा आप रेंडर मेनू में से भी उसे ओपन कर सकते हो या कीबोर्ड पे एम की दबाते हुए आप उसे ओपन कर सकते हो। ये जो स्पीयर दिखाई दे रहे हैं ये है मटेरियल टेम्पलेट्स, जिनका उपयोग हम ऑब्जेक्ट को मटेरियल देने में करेंगे। आप शेडर बेसिक पैरामीटर के पुल डाउन ऑप्शन की मदद से अलग-अलग शेडर का उपयोग कर सकते हो। आप जो भी शेडर इस्तेमाल करोगे उसका एक बेसिक पैरामीटर में अपना सेट होगा। उदाहरण के तौर पे मैं ब्लीन को चूज करता हूँ। अभी इसका एम्बिएंट कलर चेंज करते हैं। डिफ्यूज कलर जो है वो एम्बिएंट कलर के साथ बाय डिफॉल्ट लिंक होता है, इसलिए वो भी उसके साथ ही चेंज हो रहा है। आप यहाँ पे स्पेकुलर, सेल्फ इल्यूमिनेशन और ऑब्जेक्ट की ओपेसिटी चेंज कर सकते हो। स्पेकुलर हाईलाइट्स के लिए आपको स्पेकुलर की लेवल वैल्यू बढ़ानी होगी ताकि आपके ऑब्जेक्ट पे हाईलाइट शेड आ सके। हाईलाइट बढ़ाने से ऑब्जेक्ट का ग्लोसीनेस भी उभर के दिखेगा और सॉफ्टन की के मदद से आप ऑब्जेक्ट की हाईलाइट और ग्लोसीनेस दोनों सॉफ्ट कर सकते हो। यहाँ पे बहुत सारी और भी कैटेगरीज है जिनके मदद से आप मटेरियल को ट्वीक कर सकते हो, जैसे कि extended parameters, dynamic property, DirectX manager, super sampling और मैप्स इत्यादि। शेडर बेसिक पैरामीटर्स में चार मटेरियल प्रॉपर्टीज है, जैसे wire, two sided, face map और फैसेटेड। तो अभी हम ऑब्जेक्ट पे मटेरियल असाइन करते हैं। तो सबसे पहले मैं एक स्पीयर ड्रॉ कर रहा हूँ। आप इसका कलर और नाम दोनों कमांड पैनल में चेंज कर सकते हो। याद रखिएगा ये कलर सिर्फ ऑब्जेक्ट को आइडेंटिफाई करने के लिए है, इसका कलर टेक्सचर तो अभी हम इसे असाइन करेंगे। इसलिए मैं कीबोर्ड पे एम प्रेस करके मटेरियल एडिटर को ओपन कर रहा हूँ। अब यहाँ पे हमें एक मटेरियल स्लॉट चूज करना है जिसे हम ऑब्जेक्ट पे अप्लाई करेंगे। आपका ऑब्जेक्ट पहले से सिलेक्टेड है, ये आपको सुनिश्चित करना होगा। उसके बाद असाइन मटेरियल का बटन क्लिक करना है और बूम, आपके ऑब्जेक्ट को टेक्सचर आ गया है। ये इसका क्विक रेंडर। मटेरियल एडिटर में बाय डिफॉल्ट सिक्स मटेरियल स्लॉट दिखाई देते हैं। विंडो को स्क्रॉल डाउन करते ही बाकी के स्लॉट्स भी दिखाई देंगे। तो आपको जितने मटेरियल स्लॉट यूज करने हैं उतने आप कर सकते हो। मटेरियल स्लॉट्स का व्यू चेंज करने के लिए आपको ऑप्शंस में जाना है। वहाँ पे और एक ऑप्शन मिलेगा, उसे क्लिक करना है। अब आपको एक मटेरियल एडिटर का ऑप्शन दिखाई देगा और नीचे जो है स्लॉट्स की कैटेगरी है वहाँ से अवेलेबल स्लॉट्स का व्यू आप सिलेक्ट करें। आप जैसे व्यू सिलेक्ट करते हो वैसे वहाँ पे स्लॉट्स चेंज होते हैं। मटेरियल स्लॉट्स की मैक्सिमम विजिबल अमाउंट है 24।
इसका मतलब ऐसा नहीं है कि आप 24 स्लॉट्स तक सीमित रहोगे। मैं यहाँ पे आपको एक उदाहरण देता हूँ। यहाँ पे मान के चलते कि आपके सीन में 24 से ज़्यादा ऑब्जेक्ट्स है और हर एक का अपना इंडिविजुअल मटेरियल स्लॉट है। जैसे आप यहाँ पे देख रहे हो, हमारे पास चार स्पीयर्स है। इसमें से हर एक को हम एक मटेरियल स्लॉट उपलब्ध करवाएँगे। तो मैं मटेरियल एडिटर में चार अलग प्रकार के मटेरियल निर्माण कर रहा हूँ। चीज़ों को बहुत आसान और समझने लायक बनाने के लिए मैं हर मटेरियल स्लॉट को अलग रंग में मटेरियल असाइन कर रहा हूँ। असाइन मटेरियल टू सिलेक्शन का बटन दबाने बगैर हम ड्रैग एंड ड्रॉप करके भी मटेरियल को असाइन कर सकते हैं। आपको सिर्फ वो सिलेक्ट करना है स्लॉट और क्लिक ड्रैग करके सिलेक्टेड ऑब्जेक्ट पे ड्रॉप करना है। अब हम ऐसी कल्पना करते हैं कि हमारे सारे के सारे 24 स्लॉट्स भर गए और अब हमें कुछ नए मटेरियल स्लॉट्स ऑब्जेक्ट पे अप्लाई करने हैं। तो हम मटेरियल एडिटर में जाके गेट मटेरियल पे क्लिक कर सकते हैं। ये गेट मटेरियल आपको मटेरियल मेनू से भी उपलब्ध होगा। ठीक है, तो अभी हम गेट मटेरियल के मैप ब्राउज़र में हैं। इसमें ब्राउज़र फॉर्म सेक्शन में न्यू को सिलेक्ट करके स्टैंडर्ड पे क्लिक करना है। ऐसे करते ही पहले का डिफ़ॉल्ट मटेरियल हमारे न्यू मटेरियल से रिप्लेस हो चुका है। अब ये नए मटेरियल स्लॉट को आप अपने ज़रूरत के हिसाब से कलर या टेक्सचर अप्लाई कर सकते हो। इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं होता कि पहले के डिफ़ॉल्ट मटेरियल स्लॉट पे हमारा नया मटेरियल स्लॉट ओवरराइट हुआ है। भले वो हमें मटेरियल एडिटर के मौजूदा स्लॉट में नहीं दिखाई देता, लेकिन वो वहाँ पे मौजूद है। जैसे मैंने यहाँ पे ग्रीन ऑब्जेक्ट सिलेक्ट किया हुआ है, परंतु मैं मटेरियल एडिटर में उसका स्लॉट नहीं पता कर पा रहा हूँ। तो हमें क्या करना है, स्टैंडर्ड में जाके उसका पता करना है। स्टैंडर्ड पे क्लिक करते ही मटेरियल मैप ब्राउजर ओपन होता है। वहाँ पे ब्राउज फॉर्म में आपको सीन पे चेक करना है और जैसे आप सीन चेक करते हो तो आपके डिफॉल्ट मटेरियल आपको नए मटेरियल के साथ दिखाई देंगे। और जैसे ही मैं ये ग्रीन मटेरियल को चूज करता हूँ तो मुझे पूछा जाता है कि आपको इसे इंस्टेंट रखना है या कॉपी। तो हमें इसे एज ए इंस्टेंट ओके करना है। और जैसे आप यहाँ पे देख रहे हो कि मटेरियल स्लॉट ग्रीन मटेरियल से रिप्लेस हो चुका है, जो पहले वहाँ पे नहीं था। अभी आप अपने हिसाब से इसमें चेंजेस ला सकते हो। अगर आपके सीन में ढेर सारे ऑब्जेक्ट्स है और हर ऑब्जेक्ट के लिए आपको एक अलग मटेरियल स्लॉट की जरूरत पड़ने वाली है, फिर भी आपको ये बात बहुत जल्द पता चलेगी कि 24 मटेरियल स्लॉट काफी होते हैं और जरूरत पड़ने पे आपको नए मटेरियल स्लॉट्स बनाने हैं जो पुराने मटेरियल पे वो ओवरलैप हो सकते हैं लेकिन ओवरराइट नहीं होते। अभी हम ऑब्जेक्ट पे टेक्सचर मैप अप्लाई करेंगे, इसलिए मैं वापस स्टैंडर्ड में जा रहा हूँ।
और यहाँ पे मटेरियल लाइब्रेरी को चेक कर रहा हूँ। 3D Max प्रोडक्शन में ये मटेरियल काफ़ी आम तौर पे इस्तेमाल किए जाते हैं, लेकिन मेरा ये मानना है बेहतर होगा कि अपना मटेरियल मैप हम खुद बनाएं। फिलहाल आपको दिखाने के लिए मैं ये ब्रिक मटेरियल मैप यूज कर रहा हूँ। ब्रिक मैप को सिलेक्ट करके आपको सिर्फ ओके करना है तो ये ऑब्जेक्ट पे अप्लाई हो जाएगा। आप मटेरियल लाइब्रेरी का हर एक मैप इसी प्रकार से आपके ऑब्जेक्ट पे अप्लाई कर सकते हो। बाय डिफॉल्ट मटेरियल आपके सीन में डिस्प्ले नहीं होगा, इसके लिए आपको शो मैप इन व्यूपोर्ट का ये बटन एक्टिवेट करना होगा और उस प्रकार से आप उसको डीएक्टिव भी कर सकते हो। डीएक्टिवेट होने के बाद ऑब्जेक्ट आपको ग्रे शेड में कुछ ऐसे दिखाई देगा। इस ऑब्जेक्ट को हम क्लोन करके एक नया टेक्सचर देते हैं। इसके लिए हमें एक नए मटेरियल स्लॉट में जाना होगा और स्टैंडर्ड में जाके मटेरियल लाइब्रेरी में से एक नया टेक्सचर मैप चूज करना होगा और व्यूपोर्ट में सिलेक्टेड ऑब्जेक्ट को असाइन मटेरियल टू सिलेक्शन करना होगा। और जैसे आप यहाँ पे देख रहे हो हमारा ऑब्जेक्ट बाय डिफॉल्ट ग्रे है और जैसे ही मैं show map to viewport activate करता हूँ तो वो टेक्सचर दिखना शुरू हो जाता है। तो दोस्तों आप अपने खुद के टेक्सचर्स बना के इन ऑब्जेक्ट्स पे एक्सपेरिमेंट करो। आपको अपने खुद के टेक्सचर्स बनाने के लिए फोटोशॉप आना जरूरी है और ये चीज को ध्यान रखते हुए हमने हमारी फोटोशॉप ट्यूटोरियल सीरीज शुरू की है। तो अगर आपको फोटोशॉप सीखना है या आप फोटोशॉप के लिए नए हो तो ये हमारी ट्यूटोरियल सीरीज जरूर फॉलो करें। तो दोस्तों अगले लेक्चर में देखते हैं मटेरियल मैप। इनके बारे में हम नेक्स्ट लेक्चर में विस्तार से जान लेंगे, लेकिन इसके लिए आपको मेरा चैनल सब्सक्राइब करना होगा। Hindi Animation tutorial के साथ जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।